नमस्कार, स्वागत है आप सबका gupshup hojaye podcast में। तो आज जिस बात का मैं पॉडकास्ट लेके आई हूँ, वो है क्या आज भी लड़कियाँ और लड़के बराबर हैं सबकी नज़र में? मुझसे पूछा जाए या मेरी नज़र में तो मुझे तो नहीं लगता कि लोग आज भी लड़का और लड़की को बराबर समझते हैं। क्योंकि आज भी अगर पहली लड़की कहीं पैदा होती तो लोग सबसे पहले यही बोलते हैं कि कोई बात नहीं, अगली बार लड़का ही होगा। चलिए माना, ज़माना चेंज हो रहा है, बहुत चेंजेस हुए हैं। लोग अब थोड़ा सा समझदार हो रहे हैं, समझ रहे हैं कि नहीं, लड़का लड़की में कोई फ़र्क नहीं होता। लेकिन तो अगर पहली लड़की पैदा हुई तो लोग कुछ नहीं कहते, पर दूसरी बार में लोग ज़रूर बोलते हैं कि अब की बार लड़का ही होगा। कुछ लोग तो पहली बार में ही बोलते हैं कि लड़का ही होगा। भले माँ बाप के अंदर या मन में ऐसी कोई बात नहीं होती, लेकिन हम उनके मन में ये चीज़ डाल देते हैं। इसका मतलब यही हुआ ना कि लड़का होना इतना मैंडेटरी है कि हर घर में, हर परिवार में कि लड़की होने का मतलब है कि कोई औलाद नहीं होता। छोटी छोटी चीज़ों में फ़र्क होता है। ये नहीं हम, बड़ी चीज़ तो बहुत बड़ी हो गई, हम तो छोटी छोटी चीज़ों में फ़र्क करते हैं लड़का लड़की में। अगर घर के कोई काम हो रहे हों तो सबसे पहले, भले बगल में बेटा बेटी दोनों बैठे होंगे, पर सबसे पहले हम बेटी को ही बोलेंगे कोई काम करने। पानी लाना है, पहले हम लड़की को उठा के भेजेंगे। चाय बनाना है, हम लड़की को ही भेजेंगे, लड़की को हम कहेंगे ही नहीं। क्यों? क्योंकि लगता है लड़कियों को तो घर के काम घर के काम करने ही है, लड़कों को तो करना ही नहीं है। लड़कियों को तो घर के भी काम करना है, पढ़ना लिखना भी है, जॉब भी करनी है, शादी भी करनी है, परिवार भी चलाना है। लेकिन हम यही फ़र्क कर देते हैं छोटी चीज़ों में जो हम लड़के को नहीं भेजते हैं पानी लाने के लिए, चाय बनाने के लिए। फिर बाद में होता क्या है, जब वही लड़के जब बड़े होते हैं, जब उन्हें अकेले रहना पड़ता है तो उन्हें मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि उन्हें कुछ सर्वाइव करने के लिए आता ही नहीं करना। उन्हें खाना नहीं बनाना आता, उन्हें कोई छोटी छोटी चीज़ नहीं करने आती। क्यों? क्योंकि हमारे, हम खुद ही नहीं उनको करने देते हैं तो उन्हें कैसे आएगा? तो यही दिक्कतें हैं ना, क्योंकि हम बराबर ही नहीं समझते। अब लड़के कहेंगे, हमें तो बाहरी काम के लिए भेजा जाता है, लड़कियों से तो नहीं कहा जाता। तो क्या कभी किसी लड़की ने मना किया है कि हम बाहर काम करने नहीं जाएँगे या फिर हमें बाहर कोई चीज़ आप लाने भेजोगे तो हम नहीं जाएँगे? नहीं, पर हम खुद ही नहीं भेजते अपने बच्चों को कि क्या लड़की जाएगी, लड़के को भेज देते हैं। नहीं नहीं, शाम हो रही है, लड़की को नहीं, लड़के को भेज देते हैं। हम ही ने फ़र्क कर रखा है। फिर हम अपने बच्चों से कहते हैं, नहीं नहीं, हमें तो हमें तुम्हें कोई फ़र्क नहीं है। और ऐसे फ़र्क करके लड़कियाँ खुद ही अपने आप को दबा लेती हैं कि अच्छा अब ये टाइम हो गया, हम नहीं निकल सकते, क्योंकि हमें शुरू से ही कहा गया है कि इस टाइम के बाद नहीं निकलना है। उसके खुद ही अपने अंदर आ जाता है कि इस टाइम के बाद हम नहीं निकलेंगे। चलिए माना बहुत चेंजेस आए हैं, हर घर में चेंजेस आ रहे हैं धीरे धीरे करके। अब लोगों की सोच बदल रही है, लोग अपनी लड़की को पढ़ा रहे हैं, लिखा रहे हैं, काबिल बना रहे हैं और लड़कियाँ भी कर रही हैं काम।
लेकिन फिर भी हम कई जगहों पे, कई सिचुएशन पे हम लड़की को ही खींचते हैं पीछे की तरफ़। अगर आप शादी ही ले लो तो हम एडजस्ट करने किसे कहते हैं? लड़की को ही बोलते हैं। क्या कभी कोई लड़के को बोलता है एडजस्ट करो? कभी कोई नहीं कहता। बेटा तुम लड़की हो, एडजस्ट कर लो। लड़कियाँ भी वाकई आजकल हर फ़ील्ड में सक्सेसफुल हैं। वो घर भी संभाल रही हैं, बाहर काम भी संभाल रही हैं अपना। लेकिन फिर भी नौकरी करने के बावजूद, इतना पढ़ने लिखने के बावजूद, थक के आने के बावजूद भी अगर हम कोई घर का काम करने की जिससे उम्मीद रखते हैं, वो लड़की से ही रखते हैं। क्योंकि लगता है लड़का तो कभी करेगा ही नहीं। और लड़का क्यों करेगा? ये तो लड़कियों का काम है। भले इंसान पढ़ लिख रहा है, बाहर काम कर रहा है, लेकिन उसको थक के आके पहले घर का काम ही करना है। क्योंकि हमें उम्मीद उसी से है। क्योंकि हमने कभी लड़कों को सिखाया ही नहीं घर के काम करना तो उम्मीद हम कैसे करेंगे उनसे? गलती कहाँ आती? गलती हमारे माँ बाप की आती है कि हम उन्हें सिखाते नहीं है पहली बात तो घर के काम करना। उसके बाद हम लड़कों को दोष देते हैं, उनको आता नहीं। अरे उनको क्यों आएगा? जब उन्हें बचपन से ही लगता है कि हाँ, ये काम तो हमारी बहन का ही है, वो वही करेगी, तो उन्हें क्यों लगेगा हमें ये काम करना है? क्योंकि उन्होंने देखा ही वही चीज़ है। और जो रिस्पेक्ट की बात आती है लड़कियों की ना, वो भी घर से ही आती है। जब घर में, जब शुरू में हमने लड़के नहीं देखते हैं कोई क्वालिटी माँ बाप में, तो वो कैसे लड़कियों की इज़्ज़त करेंगे? मैं ये नहीं कहती हर घर हर घर के लड़के ऐसे हैं, लेकिन मोस्टली ऐसा होता है ना कि जब लग, हमें खुद ही नहीं लगता, जब हमने खुद ही नहीं देखा इक्वालिटी अपने घर में माँ बाप में, तो हम कैसे वो लड़के या अपनी बहन को, अपनी बीवी को वो इक्वालिटी दे देंगे? आज भी लड़कियाँ जो ससुराल में रह रही हैं या फिर जो बाहर रह रही हैं, फिर अगर ससुराल में जाती हैं तो पहुँचते ही वो अपने घर के काम करना शुरू कर देती हैं। खाना बनाना, लोगों को खाना देना, घर के काम करना, जो भी। लेकिन वही लड़का जो दामाद है, जो अपनी पत्नी के घर आता है, उसकी उल्टा अवभगत होती है। उनको बैठाया जाता है, उनका सम्मान किया जाता है, उनको टाइम पे चाय दिया जाता है, टाइम पे पानी, खाना दाना सब दिया जाता है। क्यों? वो ये डिजर्व करते हैं, लड़कियाँ डिजर्व नहीं करती? लड़कियाँ केवल घर का काम डिजर्व करती हैं और लड़के केवल सम्मान पाना डिजर्व करते हैं हर जगह जाके। यहाँ इतने काम करने के बाद भी लड़कियों को कोई सम्मान नहीं मिलता ससुराल में, और लड़, लड़कों को बिना कुछ किए हुए भी इनको सम्मान मिलता है, क्योंकि दामाद है घर का। आप रात होते निकलने नहीं देते लड़कियों को। क्यों? क्योंकि उनके लिए खतरा है बाहर लड़कों से। तो पहले आप लड़कों को तो सिखाइए ना तमीज़, उनको एजुकेटेड कीजिए कि कोई भी लड़की हो सबकी रिस्पेक्ट करनी है। इसीलिए मैं कहती हूँ लड़का लड़की बराबर नहीं है, और बहुत टाइम लग जाएगा इस चीज़ को होने में। आज जब लड़कियाँ अपने लिए कुछ बोलती हैं, कहती हैं, हर कोई कुछ चिल्लाने लगता है फेमिनिज्म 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 फेमिनिज्म।
तो लड़कियाँ ना बोले तो वो वो बेचारी पिसती रहें और जो बोल दें तो उन पर आप फेमिनिज्म का धप्पा लगा दो। ये तो फेमिनिस्ट है, ये तो फेमिनिज्म है। तो अगर वो अपने नहीं लिए नहीं बोलेंगी तो फिर कौन उनके लिए बोलेगा? वो अगर अपने मुद्दे नहीं उठाएँगी, वो फिर कौन करेगा? सबसे पहले माँ बाप का फ़र्ज़ होता है कि शुरू से ही लड़का और लड़की को इक्वल करें। दोनों को ही घर के काम करवाएँ, दोनों को ही हर बाहर भेजें। कोई सामान लाना हो, कोई बाहर का काम हो, दोनों को ही भेजें। लड़के को ज़रूर बताएँ कि आप आप बहन की जैसे इज़्ज़त कर रहे हो, वैसे सबकी इज़्ज़त करनी है। और क्या लगता है कि अगर लड़का आपके घर में है तो क्या वो हर वक्त आपके लिए मौजूद रहेगा? आपको कोई कष्ट पड़ेगा, कोई दुख पड़ेगा तो लड़का भी आएगा और लड़की भी आएगी। ऐसा कहीं नहीं है कि अब लड़कियाँ नहीं आएँगी और लड़के ही आएँगे केवल। और साथ आज का ज़माना तो ये कि साथ में तो कोई लड़का ना रह रहा, ना लड़की रह रही है माँ बाप के साथ में। रहना तो माँ बाप को अकेले पड़ रहा है आजकल के ज़माने में, क्योंकि हर कोई बाहर जॉब कर रहा है। लड़की की बाहर जॉब है, लड़के की भी बाहर जॉब है। तो अगर कोई मुश्किल पड़ेगी, कोई ज़रूरत पड़ेगी तो क्या लड़का आएगा, लड़की नहीं आएगी? तो कैसे केवल मैंडेटरी है लड़का? क्यों? क्योंकि हमने हक दे दिया है ना दूसरे को लड़की का। तो इसीलिए हमें लगता है कि लड़की आए या ना आए, पर लड़का तो हमारा अपना है ना तो हम, गलतियाँ तो हमारे अंदर ही है ना, कमियाँ तो हम लोग में ही है ना जो शुरू से कर रखी है हमने। आखिर क्यों? क्यों आज भी कोई चीज़ होती है सबसे पहले लड़की से कही जाती है। कोई दुख होता दर्द होता है, लोग लड़की से सबसे पहले माँ बाप ने लड़की से शेयर करते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है बेटी समझेगी। तो इतना मैंडेटरी होना, बेटा होना तो फिर लड़की कैसे समझेगी? तो आप इक्वल समझिए, आप इक्वलिटी दें। फ़र्क नहीं है लड़का और लड़की होने में। साथ में कोई नहीं रहने वाला है, ना लड़का ना लड़की आपके साथ में। रहना तो सबको अकेले पड़ रहा है आजकल के ज़माने में। अगर बेटा रख सकता है तो बेटी भी रख सकती है अपने माँ बाप को। वो भी उनका ख्याल रख सकती है। लेकिन लोगों को लगता है ना लड़का होने से हमारा परिवार आगे बढ़ेगा, हमारा वंश आगे बढ़ेगा, हमारा नाम आगे बढ़ेगा। लेकिन सच्चाई तो यही है ना कि अगर किसी भी बच्चे से, किसी भी लड़के से आप पूछ लो जाके कि तुम्हारे परदादा परदादा का नाम क्या है तो उन्हें नहीं पता होगा। जब आपके घर के लोगों को ही, आपके वंश को ही नहीं पता है कि आपके जो पूर्वज थे वो कौन थे तो कौन सा वंश आगे बढ़ रहा है आपका? कोई देखने आ रहा है, जो चले गए, क्या वो देखने आ रहे हैं कि हमारा वंश आगे बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है? क्या जो है लड़के ही नाम बढ़ाते हैं, लड़कियाँ आगे नहीं नाम बढ़ाती हैं? ये तो हमारी ही बनाई गई चीज़ है ना, ये तो भगवान ने तो बनाई नहीं है। ये तो हमारी बनाई गई चीज़ है कि जब हमें ही नहीं, जब लड़कों को ही नहीं पता कि हमारे परदादा, सिर्फ़ दादा तक नाम पता सबको पता होता है, लेकिन जहाँ परदादा पर परदादा लोग आ जाते हैं, उनके नाम किसी को नहीं पता होगा। तो जब हमारे घर के लड़कों को अपने पूर्वज के, के बारे में नहीं पता है तो कौन सा वंश आगे बढ़ रहा है फिर? किस बात का वंश आगे बढ़ रहा है? या फिर जो चले गए लोग हमारे पूर्वज लोग तो क्या वो देखने आ रहा है कि हमारा वंश आगे बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है?
आज भी लोग दो से तीन बच्चे इसलिए कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि उनके घर में दो लड़कियाँ ऑलरेडी हैं। तो उन्हें लड़का चाहिए। उन्हें लगता ही नहीं कि लड़कियाँ उनका नाम रोशन करेंगी, या लड़कियाँ पढ़ लिख के कुछ बन जाएगी, या उनका सहारा बनेंगी, उन्हें नहीं लगता। उन्हें लगता है तो लड़का ही सहारा बनेगा। मैं नहीं कहती बहुत अच्छे अच्छे बेटे भी हैं, बहुत अच्छे बेटे हैं सब लोग। मतलब अभी भी ज़माना है ऐसा कि बेटे हैं अच्छे, लेकिन कई जगह देखा जा रहा है कि बेटियाँ तो साथ दे रही पर बेटे नहीं साथ दे रहे हैं। क्या करोगे आप ऐसे नाम का फिर? सिर्फ़ दुनिया को दिखाने के लिए। आजकल की जो न्यू जनरेशन मॉम है, वो बहुत ज़्यादा समझदार है। वो इस चीज़ को देखती आई हैं तो उन्हें पता है कि हमें ये फ़र्क अपने बच्चों में नहीं करना है। अगर हमारे लड़का लड़की है तो हमें उनमें ये फ़र्क नहीं करना है। पर आज भी इस जनरेशन में कुछ माएँ ऐसी हैं कि वो बिल्कुल भी समझदारी से काम नहीं लेती हैं। आज भी अगर उन, उनकी जल्दी शादी हो रही है, जल्दी बच्चा हो गया, खासकर अगर उन्हें लड़का हो गया हो तो तो फिर वो लगती है कि उन्होंने कितना बड़ा कोई तीर मार लिया या कोई जग जीत लिया हो। मतलब अगर उन्होंने उनकी जल्दी शादी हो गई, उनको जल्दी बच्चे हो गए, बच्चा हो गया और वो भी लड़का हो गया तो उसका मतलब उन्होंने बहुत ज़्यादा जग हासिल कर लिया या जग जीत लिया हो। आजकल की जो मॉम है, न्यू मॉम्स है, मैं उनसे और फिर जो वुड बी मदर हैं, मॉम टू बी हैं, तो मैं यही चाहूँगी कि अगर आपके घर में लड़का हो, लड़की हो, कुछ भी हो, आप कभी कोई फ़र्क ना करें। लड़के में भी कोई फ़र्क ना करे, लड़की में भी कोई फ़र्क ना करे। दोनों स्किल तो सबको आने चाहिए ना, है ना? काम करना, घर के काम करना, ये स्किल्स हैं। कोई जॉब तो है नहीं, ये स्किल्स हर किसी को आना चाहिए। सरवाइव करने के लिए हर किसी को घर के काम या खाना बनाना तो आना ही चाहिए ना, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो। क्योंकि लोग आजकल बाहर निकल रहे हैं जॉब पाने के लिए, अकेले रह रहे हैं, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो, तो ज़रूरत पड़ रही है खुद से काम करने की, खाना बनाने की। हर कोई मेड या हर कोई कुक या हर कोई हेल्पर तो अफोर्ड नहीं कर सकता ना, तो खुद से तो काम करने पड़ेंगे ना। तो उसके लिए हमें वो स्किल्स तो आनी आनी चाहिए, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो, तो वो ज़रूर सीखेंगे दोनों स्किल्स, दोनों जन को, चाहे वो कपड़ा धोना हो, चाहे वो झाड़ू हो, चाहे पोछा हो, चाहे खाना बनाना हो, डस्टिंग हो, कोई भी घर का काम हो, ये आना ही चाहिए। और ये कोई बंटवारा नहीं हो सकता कि ये तुम्हारा काम है, ये तुम्हारा काम है। तो इसी के साथ आज का मैं ये पॉडकास्ट यहीं समाप्त करती हूँ। होप करती हूँ, आशा करती हूँ कि आपको मेरा ये पॉडकास्ट अच्छा लगा हो, आपको मेरी बातें समझ में आई हों। तो अगर आपको मेरा ये पॉडकास्ट अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you so much.